सेशन 2021-22 में सभी का स्वागत है। देखते हैं हमारे टीचर्स की टीम ने क्या आप लोगों के लिए तैयार किया है। बने रहिए KAMAL ACADEMIC COACH पे और अपने बच्चों की पढ़ाई पे बिल्कुल लापरवाही ना बरतते हुए हमारे टीचर्स के प्रयासों को साथ दीजिए अपना, जिससे कि पढ़ाई प्रॉपरली हो सके। आइए देखते हैं आज क्या पढ़ने वाले हैं।
Good morning student. Welcome once again in our online classes. Today we are going to study first lesson of English literature. The name of this lesson is Waiting at the Window. It is a poem written by Alan Alexander Milne. This poem takes you into the imagination of a little boy who is stuck indoor because it is raining outside. यह पोएम उस छोटे से बच्चे की इमेजिनेशन मीन्स कल्पना के बारे में है जो कि बरसात के कारण अपने घर के अंदर है। A boy is standing near a window pane and observes two tiny water droplets on the pane. He is waiting for the droplets to run a race. He personifies them by giving them a name each. One is called John and the other is James. एक छोटा बच्चा विंडो पेन के पास खड़ा हुआ है और वाटर ड्रॉपलेट्स जो टू टिनी वाटर ड्रॉपलेट्स हैं उनको पेन पर ऑब्जर्व करता है। वह उन दोनों की रेस के लिए जो ड्रॉपलेट्स हैं उनकी रेस के लिए वेटिंग करता है और उन्हें अलग-अलग नाम भी देता है। एक का नाम जॉन देता है और एक का नाम जेम्स देता है। The boy tells that the one who start first will have an advantage. James trickle down slowly first, but the boy wants him to lose. John, who has not even begun, is the boy's favourite in this race. लड़का कहता है कि ये रेस जो है जेम्स ने पहले ही शुरू कर दी थी, मीन्स वह trickles down, slowly trickles down हो रहा था, बूंद बूंद कर वह टपक रहा था। तो लड़का चाहता था कि वह ये रेस को लॉस करे। जॉन उसका, क्योंकि उसने अभी तक, जॉन ने अभी तक रेस स्टार्ट भी नहीं की थी, बिगिन भी नहीं की थी, तो ये जॉन जो है वो लड़का का फेवरेट था इस रेस में। James was going slowly but John had not started yet. He however started off at last, but James was faster. John gathered some pace and James hit the block, giving way for John to move faster. James धीरे धीरे चल रहा था, लेकिन जॉन ने तो अभी तक ये जो रेस थी उसे स्टार्ट भी नहीं किया था। जॉन ने जब ये रेस स्टार्ट की तो जेम्स ने अपनी स्पीड और फास्टर कर ली। क्योंकि जॉन ने ये रेस बहुत लास्ट में स्टार्ट की थी तो बहुत तेज़ी से चल रहा था, जबकि जेम्स तो ऑलरेडी पहले से ही बहुत स्पीड से चल रहा था। The boy was wondering who was faster. James was stopped by a flap and started talking to a fly. So John hurried away finally to boy's pleasure. John won and with it the rain stopped and the sun was up.
लिटिल बॉय ये वॉन्डरिंग कर रहा था कि who was faster. James को एक पीस ऑफ फ्लफ मिल जाता है, मीन्स एक रोए का टुकड़ा मिल जाता है जिसके द्वारा वह स्टॉप्ड हो जाता है। जॉन अभी भी बहुत तेज़ी से चलता है। जेम्स को रास्ते में एक फ्लाई मीन्स एक मक्खी मिल जाती है जिससे वह बातें करने लगता है। चूँकि जेम्स जो है एक फ्लाई से बात करने लगता है तो जॉन इस मौके का फ़ायदा उठाता है और बहुत ही तेज़ी से वह चलता है और फाइनली ये लड़के का प्लेजर होता है और जॉन इस रेस को वॉन कर लेता है। जैसे ही जॉन इस रेस को वॉन करता है तुरंत जो रेन है वो स्टॉप्ड हो जाती है और सन निकल आता है, मीन्स धूप आ जाती है। तो देखा बच्चों किस तरीके से एक छोटे से बच्चे ने अपनी इमेजिनेशन से जो घर में बैठा हुआ था रेन के कारण उसने अपनी बोरिंग को दूर करने के लिए किस तरीके से अपना एंटरटेनमेंट किया। Hope you will understand this poem. Thank you, have a nice day.